जय हिंद दोस्तों। नई मिसाइल से चीन बॉर्डर पर और ताकतवर होगी सेना। वहीं सिक्योरिटी फोर्सेस से मुठभेड़ में लश्कर के 3 आतंकी ढेर और मिलिट्री सेंटर से पाकिस्तानी सेना ने 50 घंटे बाद छुड़ाया कब्जा। तो आइए जानते हैं इनके बारे में डिटेल में। दोस्तों अब 500 किलोमीटर तक दुश्मन की खैर नहीं, नई मिसाइल से चीन बॉर्डर पर और ताकतवर होगी सेना। बॉर्डर पर चीन के साथ जारी संघर्ष के बीच भारतीय सेना अब Parley बैलिस्टिक मिसाइल हासिल करने जा रही है। ये मिसाइल 150 से 500 किलोमीटर तक टारगेट्स को बर्बाद कर सकती है। साथ ही इंडियन डिफेंस फोर्सेस ने इसका प्रस्ताव पेश किया है और ये एडवांस स्टेज में भी है। वहीं इस हफ्ते होने वाली एक हाई लेवल मीटिंग के दौरान इसे मंजूरी मिल सकती है। वैसे ये प्रस्ताव इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये ऐसे समय में आया है जब भारतीय सेनाएं एक रॉकेट फोर्स के निर्माण पर काम कर रही हैं। दोस्तों Parley मिसाइल का पिछले साल दिसंबर में लगातार 2 दिनों में 2 बार सफल टेस्ट किया गया था और तब से सेना इसके एक्विजिशन और शामिल करने की दिशा में काम कर रही है। 150 से 500 किलोमीटर की रेंज के साथ Parley ठोस प्रोपेलेंट, रॉकेट मोटर और दूसरे नई तकनीकों से ऑपरेट होती है। वैसे सोर्सेस का कहना है कि इस तरह की मिसाइलें दुश्मन के एयर डिफेंस साइट्स को पूरी तरह से बर्बाद करने में जबरदस्त क्षमता देती हैं और Parley चीनी डोंगफेंग 12, 9K 720 Iskander और ह्यूनमू 2 मिसाइल का इंडियन ऑप्शन है। वहीं जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में मंगलवार सुबह आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई थी। मुठभेड़ में लश्कर तैयबा के 3 आतंकवादी मारे गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक डिफेंस फोर्सेस ने पूरे इलाके में नाकाबंदी कर सर्च ऑपरेशन तेज कर दिया है। ADGP Kashmir ने बताया कि मारे गए 3 लोकल आतंकवादियों में से 2 की पहचान हो गई है, जबकि तीसरे की पहचान बाकी है और इनके पास से एक AK-47 rifle और 2 पिस्टल बरामद हुई है। वहीं दक्षिणी अमेरिकी देश को अपने मिलिट्री हार्डवेयर बेचने की चीन के प्लान को तगड़ा झटका लगा है, क्योंकि अर्जेंटीना ने चीन से फाइटर जेट खरीदने का इरादा बदल दिया है। पिछले हफ्ते अर्जेंटीना के राष्ट्रपति अल्बर्टो फर्नांडिस ने घोषणा की थी कि अर्जेंटीना तत्काल कोई मिलिट्री एयरक्राफ्ट नहीं खरीदेगा और इससे अपने JF-17 fighter jet को लेटिन अमेरिका तक पहुंचाने की चीनी उम्मीदों पर पानी फिर गया है। चीन ने Chengdu FC-1 JF-17 Thunder fighter jet को पाकिस्तान के साथ मिलकर बनाया है। पिछले साल अर्जेंटीना सरकार ने 2022 के बजट में मल्टी फंक्शनल फाइटर जेट्स की खरीद के लिए 664 मिलियन अमेरिकी डॉलर का बजट तय किया था और JF-17 fourth generation का लाइट वेट वाला single engine multi role fighter jet है, जिसकी मैक्सिमम स्पीड मैक 1.6 और कॉम्बैट रेडियस 1400 किलोमीटर तक है। लेकिन पाकिस्तान के साथ मिलकर बनाए गए फाइटर जेट के रूसी RD-93 engine में कई गड़बड़ियों की जानकारी दी जा चुकी है। इसके बावजूद चीन छोटे देशों को इन्हें बेच रहा है। वहीं पाकिस्तान की सेना ने बन्नू में मिलिट्री अफसरों को छुड़ाने के लिए मिलिट्री कार्रवाई की है। खैबर पख्तूनख्वा में स्थित Bannu counter terrorism centre CTD में पाकिस्तानी सेना के हमले में 33 TTP fighters मारे गए हैं। इस मिलिट्री कार्रवाई में पाकिस्तान सेना के स्पेशल सर्विस ग्रुप के 2 कमांडो भी मारे गए हैं, लेकिन ऐसा पाकिस्तान का दावा है। वहीं TTP का कहना है कि उसके फाइटर्स अभी भी वहां मौजूद हैं। पाकिस्तान सेना की कार्रवाई के बाद यहां से धुएं के गुब्बार को देखा जा सकता है। पाकिस्तान की सेना ने TTP के कब्जे से अपने अफसरों को छुड़ाने के लिए 2 दिनों तक बातचीत की, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं निकला, जिसके बाद इन्होंने अपने ऑपरेशन को अंजाम दिया। बता दें कि बन्नू में ये स्थिति तब पैदा हुई जब रविवार को पाकिस्तान के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के ऑफिसर TTP के एक वर्कर से पूछताछ कर रहे थे। ये पूछताछ बन्नू कैंटोनमेंट में हो रही थी, तभी TTP के इस मेंबर ने अपने पूछताछ करने वालों पर हमला कर दिया और एक AK-47 छीन ली और फायरिंग करने लगा। इस TTP member ने इस हथियार के दम पर कई लोगों को रिहा करा दिया और फिर TTP के इन वर्करों ने पूरे कंपाउंड को कब्जे में कर लिया। इन लोगों ने सेना और पुलिस के कई ऑफिसर्स को बंधक भी बना लिया था। इसी दौरान पाकिस्तान पुलिस के कुछ ऑफिसर्स भी मारे गए। वहीं दोस्तों TTP के साथ पासा पलटने के बाद पाकिस्तान को अपने अफसरों को छुड़ाने में पसीने छूट रहे हैं। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ बड़े defence update. वहीं अगर आप भारतीय सेना से जुड़ी ऐसी और भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको हमारे दूसरे चैनल Defence Analysis पे मिल जाएगी, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ये इन्फॉर्मेशन अगर आपके लिए यूजफुल रही हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। जय हिंद, जय भारत।